Hello Dosto नमस्कार, Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों पूरे मार्केट में एक STOCK ऐसा था जिसने पूरे मार्केट में आग लगा दी। मतलब दोस्तों वो STOCK आज अपने इतिहास में तेरह परसेंट चढ़ा। कितना? तेरह परसेंट चढ़ के वो बंद हुआ है। तो वो कौन सा STOCK है, अगर आप लोगों ने आज मार्केट को पूरी तरीके से देखा हो, पूरी तरीके से समझा हो, तो वो STOCK के बारे में आप जान ही गए होंगे। तो वो डिटेल हम जानने वाले हैं दोस्तों उस STOCK के बारे में, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले तो आप लोगों को परफॉर्मेंस दिखाता हूँ उस STOCK का, फिर फाइनेंशियल कंडीशन जानेंगे, फिर क्वार्टर थर्ड का रिजल्ट जानने वाले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलूँगा, Profit Guru चैनल पे अगर आप नए हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आए वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों upstox और Angel broking का लिंक दिया है, जाइए फटाफट से demat account open करिए और हमारे साथ Nifty bank Nifty stock option में फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेडिंग करिए। और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है टेलीग्राम का, उसको भी जाके ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम STOCK के प्राइस के ऊपर चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कौन सी कंपनी है? Pharma company. मैंने बेस्ट पांच फार्मा कंपनी के STOCK जब आप लोगों को बताए थे, जिसमें अपोलो सबसे पहले मैंने आप लोगों को अपडेट किया था, अपोलो हॉस्पिटल इंटरप्राइजेशन लिमिटेड। अब जो हमारे पुराने व्यूवर्स होंगे, जो डेली बेसिस पे हमारा वीडियो वॉच करते हैं दोस्तों, उनको पता ही होगा दोस्तों कि हमने किस बेसिस पे आप लोगों को ये बताया था। आज देखिए STOCK में करीबन साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा का मूवमेंट देखने को मिला है। इकतीस सौ तेरह रुपये पे क्लोज हुआ है, करीबन तीन सौ चौंसठ पॉइंट की तेजी के साथ। प्रीवियस क्लोज देखेंगे क्या था, सत्ताईस सौ अड़तालीस रुपये। STOCK गैप अप ओपनिंग लिया सत्ताईस सौ सतहत्तर रुपये, अपना हाई लगाया और ऑल टाइम का हाई लगाया इकतीस सौ सत्ताईस रुपये और लो लगाया सत्ताईस सौ साठ रुपये। मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग मोमेंट देखने को मिला। उसी बीच में अगर आप देखेंगे तो आज ट्रेड देखिए करीबन आपको देखने को मिलेगा चौवालीस लाख क्वांटिटी आज हमें ट्रेड होते हुए देखने को मिली है। बावन बिक का है और बावन बिक का लो आप देख सकते हो लगभग दो हज़ार पॉइंट का आपको गैप देखने को मिल रहा है। कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, आप लोगों के पास अभी भी मौका है, आप समझ ही गए होंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों आज का डिलीवरी पैटर्न तेरह दशमलव बावन परसेंट का, क्वांटिटी देखेंगे पाँच लाख बीस हज़ार क्वांटिटी, मतलब डिलीवरी क्वांटिटी बहुत कम देखने को मिल रही है। कंपनी इंफॉर्मेशन अगर आप देखेंगे तो देखिए दिसंबर क्वार्टर और सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट में कितना फ़र्क हमें देखने को मिल रहा है, जो वन साइडेड अलग ही देखने को मिल रहा है कोविड की वैक्सीन से रिलेटेड, ठीक है, और कोरोना वायरस इम्पैक्ट से रिलेटेड। बाकी dividend तो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा dividend भी देती है कंपनी मार्केट में। शेयर होल्डर पैटर्न अगर आप देखेंगे तो करीबन उनतीस दशमलव इक्यासी परसेंट का स्टेक प्रमोटर्स के पास है, ठीक है, सत्तर दशमलव उन्नीस परसेंट का स्टेक पब्लिक एंड रिटेल इन्वेस्टर के पास है। तो हम यही देखते हैं क्या प्रमोटर्स ने अपने स्टेक को प्लीज रखा है। तो दोस्तों हाँ, आप देख सकते हो बहुत सारा स्टेक यहाँ पर प्लीज हमें देखने को मिल रहा है, तो ये थोड़ा सा हमारे लिए डाउटली है। बाकी कंपनी ए वन है दोस्तों, परफॉर्मेंस भी, भी मार्केट में काफ़ी तगड़ा देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो चलिए अब इस स्टॉक में हम इन्वेस्टमेंट करें या नहीं करें ये भी हम जान लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लेके आया हूँ, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ आप देखिए, Apollo Hospital के स्टॉक बावन वीक के रिकॉर्ड हाई पर क्वार्टर थर्ड रिजल्ट के दम पर स्टॉक ने 12% के उछाल लगा। इसे खरीदे या नहीं, मतलब सीधा सीधा है, इन्होंने भी यही बताया, इसमें इन्वेस्टमेंट करें या नहीं करें। नीचे और डिटेल्स में चीज़ें देखते हैं। देखिए, Apollo Hospital ने वित्तीय वर्ष 2020-21 की तीसरी तिमाही में उम्मीद से बेहतर प्रदर्शन किया। इस वजह से कंपनी के स्टॉक में आए शेयर मार्केट में जबरदस्त उछाल को देखते हुए इसके शेयर में करीबन साढ़े ग्यारह परसेंट तक की तेजी थी। कब? दोपहर के दो बजे तीन हज़ार छियासठ रुपये के भाव पर ट्रेड कर रहा था। मजबूत क्वार्टर थर्ड रिजल्ट के दम पर Apollo Hospital के स्टॉक में अपने बावन वीक के रिकॉर्ड हाई को छुआ। कंपनी के शेयर आज करीबन तीन हज़ार नवासी रुपये के उच्चतम स्तर पर ट्रेड करे, जबकि आज ये दो सौ दो सत्ताईस सौ सत्तर रुपये के भाव पर खुला था, जबकि शुक्रवार को ये कंपनी सत्ताईस सौ पैंतालीस रुपये के भाव पर बंद हुई थी। ये सभी चीज़ें डिटेल्स दी हुई दोस्तों। और वहीं अगर देखें रिजल्ट तो आप देख सकते हो दिसंबर तिमाही में कंपनी में Apollo Hospital, मतलब दिसंबर तिमाही में Apollo Hospital के नेट प्रॉफिट उनचास दशमलव चौदह परसेंट का इजाफा हुआ है। कंपनी को कुल एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ हुआ है, मतलब ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट मान के चल सकते हो। जबकि पिछली पिछली वित्तीय वर्ष की समान तिमाही में कंपनी को केवल नवासी करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ था। कंपनी ने इस तिमाही में अपने खर्च में कटौती की है, जिसके कारण उसका नेट प्रॉफिट बढ़ा है। हालांकि कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन गिरा है और, और यहीं पर अगर आप देखें तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन इस क्वार्टर में सत्ताईस सौ उनसाठ करोड़ रुपए है, जबकि पिछली क्वार्टर में करीबन उनतीस सौ ग्यारह करोड़ रुपए रहा था। मतलब जो कंपनी का मेन बिजनेस है ना दोस्तों, वो कम प्रॉफिट कमा के दिया है, लेकिन दोस्तों अगर आप देखेंगे तो उसमें हमें गिरावट देखने को मिल रही है। तो थोड़ा सा ये भी डाउटली लगता है, एक स्टॉक प्लेज रखे प्रमोटर्स ने, मतलब दो कारण ऐसे हैं दोस्तों इस स्टॉक में जो हमें थोड़ा डाउटली लगते हैं। और देखिए कंपनी के खर्च में कमी आई है, कंपनी के खर्च में कमी आई। क्वार्टर थर्ड Apollo Hospital ने खर्च में भारी कटौती की है। पिछले साल की समान अवधि में कंपनी का कुल खर्च अगर आप देखेंगे सत्ताईस सौ छिहत्तर करोड़ रुपए रहा था, जो इस वर्ष में तीसरी तिमाही में अगर आप देखें तिमाही में कम होकर पच्चीस सौ पंचानवे करोड़ रुपए रहा है। Apollo Hospital को चेयरमैन प्राप्त से सी रेड्डी ने कहा कि कोविड के संक्रमण की दर कम होने के बाद हमने नॉन कोविड पेशेंट पर फोकस किया। आपको बता दें कि कंपनी ने हाल ही में ग्यारह सौ सत्तर रुपये का क्यूआईपी लॉन्च किया था, जो बारह दशमलव पाँच गुना सब्सक्राइब हुआ था। इसका भी फ़ायदा उन, उन्हें मिला है। नॉन आपने देखा नॉन कोविड पेशेंट का भी काफ़ी इनको फ़ायदा मिला है, ठीक है। और जितने भी कोविड के पेशेंट इनकी हॉस्पिटल्स में आए दोस्तों, ठीक है, इनकी कंपनीज़ में आए, इनको वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिला है।
अब क्या करें, निवेश करें या नहीं, जो मेन मुद्दे की बात है वो देखते हैं। Apollo Hospital ने दिसंबर तिमाही के नतीजे बेहतर दिए हैं, ठीक है। लेकर अगर देखें तो brokerage firm JP Morgan, Goldman Sachs और यहाँ पर क्रेडिट इशू पॉजिटिव है। जेपी मॉर्गन ने इसके टारगेट का प्राइस इकतीस सौ बीस रुपये तय किया, जो आज ही के दिन हमें आते देखने को मिला है, ठीक है। निवेश से इससे पूर्वी उत्तम भारत मजबूत मिलेगा, भारत में मजबूती मिलेगी। वहीं क्रेडिट इशू ने यहाँ पर कंपनी के STOCK का टारगेट प्राइस इकतीस सौ साठ रुपये प्रति शेयर तय किया गया था, जो हमें कल हो सकता है कल की डेट में आते देखने को मिले। Apollo Hospital के अर्निंग पर शेयर ईपीएस एक दशमलव नौ गुना से बढ़ाकर छः दशमलव एक गुना कर दिया है। मतलब दोस्तों क्रेडिट इशू ने कहा है कि आने वाले क्वार्टर में जहां पर यह दो गुना लगभग एक शेयर प्रॉफिट कमा के दे रहा है, वो छः गुना यहां पर कमा के देगा आने वाले कुछ समय में, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखते हैं गोल्डमैन सैक्स ने इसे बाई रेटिंग दी और इसके टारगेट दे तीन हज़ार बीस रुपये तय किया गया, जो कि आज की डेट में आ गया है, क्योंकि STOCK दोस्तों तेरह परसेंट चढ़ा है, तो सभी का टारगेट यहाँ पर आज ही के दिन आते हुए देखने को मिला है। टारगेट रखकर खरीदने की सलाह दी थी फर्म ने। Apollo Hospital के STOCK में ईबीटा एस्टिमेट को सात परसेंट तक बढ़ा दिया है। मतलब जो चीज़ें हैं, मेन चीज़ें इस STOCK की, वो सभी अव्वल दर्जे की है दोस्तों, हमें देखने को मिल रही है। बाकी चीज़ें आप फोकस मत कीजिए, बाकी चीज़ों को इग्नोर कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हो बड़ी से बड़ी ब्रोकरिंग फर्म ने यहाँ पर अपने टारगेट पेश किए थे और वो टारगेट एक ही दिन में हमें अचीव होते हुए देखने को मिले। तो मतलब Apollo Hospital में हम भी निवेश कर सकते हैं दोस्तों, बाकी कोई भी दिक्कत आप लोगों को नहीं आने वाली है। बेस्ट फार्मा कंपनी कहा जाने वाली Apollo Hospital आज तेरह परसेंट का मूवमेंट इस कंपनी ने हमें दिखाया है। अब देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे Apollo Hospital पे, आप कल भी फोकस कर सकते हो। ये देखिए यहाँ पर चार्ट का जो पैटर्न है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने को मिला है, ठीक है। यहीं पाँच दिन का मूवमेंट देखेंगे, पाँच दिन में STOCK में लगभग साढ़े नौ परसेंट की तेजी है। और वहीं एक महीने की बात करते हैं, एक महीने में STOCK में 19 से 20 परसेंट की तेजी है, पॉइंट में ऑलमोस्ट 500 पॉइंट। छः महीने की बात करता हूँ, छः महीने में STOCK में बयासी परसेंट का मूवमेंट है। कितना? बयासी परसेंट का मूवमेंट। देखिए कैसी गिरी हालत में चला था। पाँच साल पहले का मूवमेंट देखेंगे, पाँच साल पहले STOCK चौदह सौ, यहाँ पर देखिए नीचे भी आया था दो हज़ार सत्रह में करीबन एक हज़ार साठ रुपये, और लेकिन वहीं प्राइस पे आप लोगों को दो हज़ार बीस में मिल रहा था, फिर भी आप लोगों ने फोकस नहीं किया। एक सौ सत्रह परसेंट का रिटर्न दोस्तों पाँच साल में STOCK ने दिया। ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे बहुत गिरी हुई कंडीशन थी कंपनी की। देखिए का कैसा मूवमेंट कर रही है। Then उसके बाद आज देखिए चार डिजिट में घूम रही है Apollo Hospital फार्मा कंपनी। आप इस पे ज़रूर पैसा लगा सकते हो, ज़रूर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो दोस्तों। क्वालिटी वाली कंपनी है, आपको सभी चीज़ें अच्छी होते हुए देखने को मिलेगी क्वार्टर फोर्थ में। यहाँ पर क्वार्टर थर्ड तो जोरदार पेश किया, तो अब आप समझ सकते हो कि कितना रेवेन्यू इनको कोरोना वायरस के इम्पैक्ट से जनरेट होते हुए देखने को मिला है। मतलब कोरोना वायरस दोस्तों इनके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी लेके आया था पूरे फार्मा सेक्टर के लिए, ठीक है। तो सभी फार्मा सेक्टर की कंपनियों पे भी आप फोकस कर सकते हो, खास करके Apollo Hospital पे। और जैसा भी आगे अपडेट आएगा जो भी कंपनी के बारे में हम आप लोगों को डेफिनेटली प्रोवाइड करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो चलिए वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो को क्लोज करते समय हम यही बोलेंगे, वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना। आप अगर चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि डेली बेसिस पे हम इंट्राडे के टिप्स एंड मार्केट अपडेट आप लोगों तक लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।